Hello, welcome to Legal Awareness web series. Allahabad High Court का जजमेंट आया है ऑनरेबल जस्टिस शेखर कुमार यादव जी का, जिसमें उन्होंने लॉर्ड राम के बारे में कहा है कि भारत के संविधान की परिकल्पना भी नहीं की जा सकती भगवान राम के बिना। भारत की संस्कृति पूरी नहीं होगी जब तक उसमें राम जी का जिक्र ना हो। पूरे जजमेंट में जो प्रॉब्लमेटिक सेंटेंस है पैराग्राफ 15 में कि भारतीय संसद में कानून लाकर राष्ट्रीय सम्मान देने की आवश्यकता है। भगवान राम और भगवान कृष्ण को एक लीगल संसद की तरफ से संसदीय राष्ट्रीय सम्मान देना चाहिए। मैं समझता हूं वो इन सब सम्मानों से ऊपर है। भारत की संसद की राम और कृष्ण के आगे कोई हैसियत नहीं है। और अगर संसद एक किसी गॉड का सम्मान करेगी तो और धर्मों के गॉड्स का सम्मान, हिंदू ही धर्म के ही बहुत से गॉड्स का सम्मान, क्या फिर एक संसद शिव जी के लिए भी ऐसा राष्ट्रीय सम्मान बनाएगी, भगवान विष्णु के लिए भी बनाएगी? और आपको मालूम है कि बहुत से गॉड्स हैं। मैं समझता हूं कि ये भगवान की डिविनिटी को नीचे करने वाली बात होगी कि कोई इंसान उनके ऊपर कोई ऑनर कन्फर करे। ब्लास्फेमी का मामला है। आकाश जाटव ने फेसबुक पर लॉर्ड राम और लॉर्ड कृष्ण के बारे में कुछ आपत्तिजनक टिप्पणियां की, उस पर ब्लास्फेमी का केस चला 295 ए का। 4 जनवरी से ये आदमी जेल में था। अब जस्टिस यादव ने उसको बेल दी है और एक बेल ऑर्डर में बहुत सी बातें कह दी हैं। हमने बेल पर बहुत से वीडियोस बनाए और हर वीडियो में मैंने ये कहा कि बेल का ऑर्डर प्रिसाइज होना चाहिए। क्या संवैधानिक मुद्दे उठाए हैं कि लॉ को, लॉर्ड राम को और लॉर्ड कृष्ण को रिकॉग्नाइज करना चाहिए, इस पर बात होगी। लॉर्ड राम इंडियन कल्चर का हिस्सा हैं, इस पे तो कोई बहस नहीं है, लेकिन क्या जो नॉर्थ इंडिया की कल्चर है वही पूरे देश की कल्चर है? जो हिंदी स्पीकिंग लोगों की कल्चर है क्या वही पूरे देश की कल्चर है?
इस पर बात होगी। रामायण के बारे में बात होगी, रामायण के वेरियस वर्जन्स के बारे में बात होगी। उर्दू के बहुत से पोएट्स को जस्टिस यादव ने कोट किया, जिन्होंने लॉर्ड राम के बारे में और लॉर्ड कृष्ण के बारे में बात की। तो आइए हम भी बात करते हैं इकबाल के उन मशहूर आशार से। लबरेज है शराब हकीकत से जाम हिंद, लबरेज है शराब हकीकत से जाम हिंद, सब फलसफी खित्ते मगरिब के राम हिंद। है राम के वजूद पे हिंदोस्तां को नाज, है राम के वजूद पे हिंदोस्तां को नाज, अहले नजर समझते हैं इसको इमाम हिंद। अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि राम भारत की जिंदगी की रूह हैं, ह्यूमन हैं, मॉरली राइट हैं, रूहानियत की शान है। हमने राम के नाम पर जो सियासत की है, उनके नाम पर जो हम लोगों के साथ बिहेवियर करते हैं, वो जो मर्यादा की सीमाओं को लांघ जाते हैं, क्या वो वास्तव में सही राम भक्त हैं या राज भक्त हैं? ये प्रश्न है। जैसा मैंने आपको बताया कि फेसबुक पर आकाश जाटव ने एक आईडी बनाकर भगवान श्री राम और श्री कृष्ण और उनके भक्तों के बारे में कुछ अश्लील बातें पोस्ट की, उसको लेकर ये केस शुरू हुआ। हिंदी में जजमेंट लिखा है 12 पेज का जस्टिस यादव ने। एक्यूज का इसमें ये आर्गुमेंट था कि जिस तारीख का ये मामला है उस दिन उसके पास मोबाइल था ही नहीं, और जब मोबाइल नहीं था तो फिर इसका मतलब किस तरीके से वो ये कर सकते हैं, ये उन्होंने आर्गुमेंट लिया। ज़मानत को यूपी गवर्नमेंट ने अपोज किया। देखिए, बेसिकली जो ब्लास्फेमी का लॉ है ये एक पुराने ज़माने का लॉ है, जब राज और धर्म बिल्कुल आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए थे। राज्य का भी एक धर्म होता था। अब आज की लिबरल डेमोक्रेसी में ब्लास्फेमी के लॉ का होना माना जाता है कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच पर चिलिंग इफेक्ट है।
पाकिस्तान का ब्लास्फेमी लॉ वही था जो इंडियन पीनल कोड था 295 ए, उसमें उन्होंने कई अमेंडमेंट किए और अब वहां पर मैंडेटरी डेथ सेंटेंस दे दिया जा रहा है। अहमदियास पर और ईसाइयों पर उस लॉ के जरिए एक जुल्म हो रहा है। कांग्रेस गवर्नमेंट ने पंजाब में इसी सेक्शन को अमेंड किया। इंडियन पीनल कोड के लिए पंजाब में एक अमेंडमेंट हुआ। यह कहना कि क्रिमिनल लॉ पूरे देश का एक है, यह भी अपने आप में पूरी तरह सही नहीं है। और उसमें कहा गया कि साहब अगर रिलीजियस बुक्स का कोई बेइज्जती की जाती है तो वो उसमें कवर होगा, सजा बढ़ा दी गई।
बात पंजाब के कानून की ये है कि इसमें अगर इंजरी या डैमेज या बेइज्जती की गई गुरु ग्रंथ साहब की, श्रीमद् भगवत गीता की, होली कुरान की और होली बाइबल की, लोगों के सेंटिमेंट्स हर्ट करने के लिए तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट है। आप देखिए यहाँ रामायण का नाम नहीं है।
ब्लास्फेमी की क्या सजा है, ये भी एक यार्डस्टिक है एक लिबरल डेमोक्रेसी को टेस्ट करने का। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर ब्लास्फेमी लॉ नहीं है तो आप किसी मजहब या उसके मानने वालों के खिलाफ अश्लील बातें कहें, वो बात सही नहीं होगी। अब इस केस में जो डिटेल्स हैं उसमें जज साहब ने पूरा फ्रीडम ऑफ स्पीच के आइडिया को डिस्कस किया, कहा कि आर्टिकल 25 में फ्रीडम ऑफ रिलीजन है जो इंक्लूड करती है, जो मैं बार-बार कहता रहा हूं, फ्रीडम फ्रॉम रिलीजन आल्सो। अगर आप कोई धर्म ना मानना चाहें, नास्तिक बनना चाहें, तो वो भी आपको उसकी भी इजाजत होगी। जज साहब ने लिखा कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी एक मामले में एक मनुष्य की खोपड़ी हाथ में लेकर तांडव डांस करने वालों को छूट नहीं दी और ये कहा कि ये एक क्राइम है। इसी तरह मुसलमानों को ईद के त्योहारों पर गाय के वध की मनाही है क्योंकि इससे दूसरे धर्म की आस्था को चोट पहुंचती है। आस्था शब्द का बहुत इस्तेमाल हुआ है इस जजमेंट में। क्या चीज आस्था का मामला होती है, इस पे तो कई दशकों से सियासत हो रही है। अल्टीमेटली आपको मालूम है कि बाबरी मस्जिद के केस में सुप्रीम कोर्ट ने आस्था के नाम पर जजमेंट नहीं दिया, जजमेंट लीगल ग्राउंड पर दिया गया और लीगल ग्राउंड ये ली गई कि हिंदुओं की ये आस्था है कि वहाँ लॉर्ड राम पैदा हुए और वो बाहर के चबूतरे पर भी खड़े होकर अंदर की तरफ देखकर पूजा पाठ करते थे। और यूपी सुन्नी वक्फ बोर्ड ये बात साबित नहीं कर पाया कि 400 सालों से जो बाबरी मस्जिद में नमाज हो रही थी वो उनका एक पीसफुल, हॉस्टाइल, अनइंटरप्टेड इंजॉयमेंट था। ये एक लीगल मुद्दे पर जाकर केस डिसाइड किया गया है और इस केस को ना हिस्ट्री पे डिसाइड किया गया है ना फेथ पे डिसाइड किया गया है। उसके बाद जज साहब ने वसुदेव कुटुंबकम, पूरा संसार मेरा है, उसका जिक्र किया। मुझे नहीं मालूम कि अगर पूरा संसार मेरा है तो फिर ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और एनआरसी कैसे उसमें फिट बैठते हैं। उन्होंने कहा कि साहब, जब लोग आपस में मिलते हैं तो राम राम कहते हैं, जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो राम नाम सत्य कहा जाता है। फिर वो गीता पर चले गए और गीता के सातवें और आठवें श्लोक को उन्होंने कोट किया, मैं प्रकट होता हूँ, मैं आता हूँ, जब धर्म की हानि होती है तब तब मैं आता हूँ, जब जब अधर्म बढ़ता है तब तब मैं आता हूँ, सज्जन लोगों की रक्षा के लिए मैं आता हूँ, दुष्टों के विनाश के लिए आता हूँ, धर्म की स्थापना के लिए मैं आता हूँ और युग युग में मैं जन्म लेता हूँ। ये एक बड़ा मशहूर गीता का श्लोक है, उसको उन्होंने किया। और फिर जज साहब जो पैराग्राफ टेन में संविधान की तरफ आए हैं तो उन्होंने कहा कि संविधान निर्माताओं ने भगवान श्री राम और श्री कृष्ण से जो लोगों के इमोशनल रिलेशनशिप है उसको देखते हुए ये एहसास किया कि धार्मिक आस्था भारत देश के हर नागरिक के हृदय में बसती। अब हर नागरिक के हृदय में बसती है, इससे तो आर्टिकल 25 का जो जिक्र कर चुके हैं कि कोई एथीस्ट भी हो सकता है, वो कंट्राडिक्ट कर रहा है। फिर उन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर को कोट किया और कहा कि भगवान श्री राम और श्री कृष्ण की रामायण और महाभारत दोनों ऐसे ग्रंथ हैं जिसमें भारत की आत्मा के दर्शन होते हैं। ये बात बहुत हद तक सच है, ख़ास तौर से महाभारत के सिलसिले में और रामायण और गीता के सिलसिले में ये बात कही जा सकती है। फिर उन्होंने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को कोट किया और कहा कि भगवान राम का बहुत बड़ा महत्व था उनके जीवन में। और फिर उन्होंने कहा कि रियल मैसेज जो है रामायण का, वो पिता पुत्र और भाई भाई और गुरु शिष्य और राजा और प्रजा के बीच कैसा संबंध होना चाहिए। और फिर उन्होंने कहा कि देखिए ये कितना इंक्लूसिव कंसेप्ट था कि राजा जो है वो वनवासी और गिरिवासी और बंदर और भालू और पक्षी को भी अपनी सेना में लेता है और वन में रहने वाली भिलनी के झूठे बेर भगवान राम खाते हैं और निषाद राज को गले लगाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो उन्होंने कही और उसका ज़ाहिर है कि स्क्रिप्चर्स में जिक्र है। फिर उन्होंने कहा कि भारतीय संविधान को लिखने वालों ने भी ये समझा कि राम और कृष्ण के बिना, जो कि भारत की आत्मा है, बगैर भारतीय संविधान की परिकल्पना नहीं की जा सकती, और आज राम और कृष्ण हर भारतीय नागरिक के दिल में बसे हैं। देखिए, ये ज़रा मामला ऐसा है कि एक तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट्स को अगर देखें और संविधान जैसा आज है उसको अगर देखें तो दो बातें समझनी ज़रूरी है। पहली चीज़ तो ये कि संविधान सभा में इस पर बहस हुई कि जैसे विश्व के 66 और संविधानों में प्रिएम्बल गॉड के नाम से शुरू होती है, क्या भारत की संविधान की प्रिएम्बल ईश्वर के नाम से शुरू की जाए? और यह मोशन संविधान सभा में वोटिंग के बाद गिर गया। यानी देश के संविधान निर्माताओं ने तय किया कि हम संविधान में डिविनिटी को नहीं लाएंगे, हम किसी गॉड का thank you नहीं बोलेंगे, क्योंकि हम एक मॉडर्न प्रोग्रेसिव संविधान बना रहे हैं जिसमें हमारे लिए स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी और साइंटिफिक टेम्पर, ये आइडियल्स होंगे। बहुत लोग, इलाहाबाद हाईकोर्ट भी कह चुकी है पहले कि जो पेंटिंग्स बनी हैं ओरिजिनल संविधान में, उसमें महाभारत का भी है और भगवान राम और सीता और लक्ष्मण जब लौट रहे हैं अयोध्या में, उसका भी विवरण है। और उसके बिना पर यह कह दें कि भगवान राम एक कॉन्स्टिट्यूशनल फिगर हैं, ये बात टेक्निकली सही नहीं है, क्योंकि अगर ये बात मानी तो उसके हिसाब से तो मुगल एम्परर अकबर भी संवैधानिक फिगर हो जाएंगे, क्योंकि उनकी भी वहां पर है। ये भारत के इतिहास के और इंडियन माइथोलॉजी के जो बड़े बड़े माइलस्टोन्स रहे हैं, उनको रिफ्लेक्ट करने के लिए वो ओरिजिनल संविधान में डेकोरेशन के लिए वो चीजें बनाई गई थी, लेकिन वो संविधान का हिस्सा नहीं है। वो ना तो संविधान में आज नजर आती हैं, जो आप देखेंगे आपके हाथ में संविधान का बेयर एक्ट होगा, उनमें कोई पेंटिंग नजर नहीं आएगी। गांधी जी के thank you को लेकर भी कि क्या देश का संविधान राष्ट्रपिता का धन्यवाद करे, इस पर भी डिबेट हुई और वोटिंग हुई और गांधी जी के जिक्र को भी संविधान सभा ने वोटिंग से रिजेक्ट किया। देखिए, संविधान किसी को रिकॉग्नाइज करे, ये चीज तो उस आदमी के लिए एक छोटी चीज हो जाएगी। क्या हम ये कह सकते हैं कि क्योंकि भारत के संविधान में भगवान राम और भगवान कृष्ण का जिक्र नहीं है तो ये उनके किसी स्टेटस को कम करता है? जो डिवाइन एंटिटीज हैं उनको ह्यूमन लॉ की जरूरत नहीं है रिकॉग्निशन के लिए। अगर संविधान और लॉ डिविनिटी देता है तो संविधान में संशोधन होकर क्या डिविनिटी समाप्त की जा सकती है? लेकिन यह बात को समझने की जरूरत है कि देश के लोग उनमें आस्था रखते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं। क्या देश का संविधान और लॉ उनको लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस देगा तो वो स्टेटस उनके डिवाइन स्टेटस से कम नहीं हो जाएगा? हर चीज को लॉ के पैमाने पे ना देखा जाए। मैं ये समझता हूं कि ये सजेशन जो है ये जरा सा कंट्रोवर्शियल है। फिर जस्टिस यादव ने जिक्र किया कि साहब सनातन धर्म और इस्लाम में बंटवारा है, लेकिन फिर भी भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में बहुत से मुसलमान भी डूबे रहे हैं और उसमें जिक्र किया उन्होंने कवि सैयद इब्राहिम का, जो रसखान के नाम से मशहूर हुए, जिन्होंने भगवत गीता का अनुवाद फारसी में किया। फिर उन्होंने कई उनके कोटेशंस भी दिए। अमीर खुसरो का जिक्र किया, आलम शेख का जिक्र किया, वाजिद अली शाह का जिक्र किया कि वो बहुत बड़े श्री कृष्ण के दीवाने थे और 1843 में उन्होंने राधा कृष्ण पर एक नाटक करवाया था और उसका निर्देशन किया था। फिर एक मुस्लिम संत सालबेग का जिक्र किया, जिनके बारे में मैं कई बार अपनी रथ यात्रा वाले वीडियो में जिक्र कर चुका हूं। जब जगन्नाथ यात्रा निकलती है, उड़ीसा की रथ यात्रा पुरी के टेंपल से, तो वो आकर पहले रुकती है सलमान बेग के मजार पर। और ये लॉर्ड जगन्नाथ के भक्त थे जिनको लोगों ने अंदर नहीं आने दिया था। और एक लोकल वर्जन ये है कि वास्तव में भगवान निकले ही अपने भक्त से मिलने के लिए थे। ये तो हमारे नैरो पैमाने हैं जिनमें हम डिवाइन फिगर्स को भी देखते हैं और आपस में एक दूसरे से इस पे लड़ते हैं, जो कि मैं समझता हूं कि बहुत अच्छी चीज नहीं है।
फिर उन्होंने हज़रत मोहानी का और सरदार अली जाफरी का, मौलाना ज़फ़र अली का, शाह बरकतुल्ला का, ताज मुल्तानी का, ये सब भी जिक्र किए उन्होंने। और उसमें लिखा कि इन सारे लोगों ने जो है वो लॉर्ड कृष्ण के बारे में चीज़ें लिखी हैं। और फिर उन्होंने बाबरी मस्जिद केस का जिक्र किया और उसमें लिखा कि इसमें राम के मानने वालों के पक्ष में जजमेंट हुआ। ये ज़रा टेक्निकली मैं समझता हूँ कि सही चीज़ नहीं है, क्योंकि जजमेंट हुआ है रामलला के पक्ष में। आपको मालूम है कि केस तो बड़ा पुराना चल रहा था, लेकिन 1989 में रामलला एक पार्टी बन गए और ये डिसीजन उनके फेवर में हुआ है, बल्कि जो अखाड़ा था वहां का वो अखाड़ा इस केस में हार गया, आपको मालूम, जो पिछले डेढ़ सौ सालों से केस चल रहा था। और फिर उन्होंने वाल्मीकि और वेद व्यास का जिक्र किया और ये कहा कि वाल्मीकि देखिए, जो लोग उन्हें छोटी जाति का समझते हैं वो बड़ा गलत काम करते हैं और संविधान इक्वालिटी की बात करता है। और फिर उन्होंने बहुसंख्यक समाज की आस्था का जिक्र किया और ये कहा भगवान श्री राम व भगवान श्री कृष्ण भारत देश के महापुरुष हैं, जिन्हें देश के बहुसंख्यक अपना आराध्य मानते हुए हजारों वर्षों से पूजते चले आए हैं। और यदि इन महापुरुषों या भगवान के बारे में कोई अश्लील टिप्पणी करता है तो उनके मानने वालों की आस्था को चोट पहुंचती है और ऐसे में कड़ी सज़ा का प्रावधान है। और इस तरीके से उन्होंने इस जजमेंट को फिर कंक्लूड किया और वसुधैव कुटुंबम का दोबारा जिक्र किया उन्होंने और नारी के सम्मान के लिए मनुस्मृति का जिक्र किया। उस पर काफ़ी हमारे फेमिनिस्ट नाराज़ हो सकते हैं क्योंकि मनुस्मृति में कई चीज़ें ऐसी हैं जो औरतों के विरुद्ध भी हैं। अब आइए ज़रा सा समझते हैं, ये तो एक जजमेंट का पार्ट हो गया। राम भारत की कल्चर का एक इंटीग्रल कैरेक्टर हैं, एक एंटिटी हैं, इससे कोई डिस्प्यूट नहीं हो सकता। लेकिन जो सबसे सेक्रेड सोर्स है हिंदू लॉ का और हिंदू रिलीजन का, चार वेदास, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, इनमें से किसी भी वेद में लॉर्ड राम का जिक्र नहीं।
जो वेदास में जिक्र है गॉड्स का, वो मेन डीटी, वैदिक डीटी जो हैं वो इंद्रा और मरुत। पहली बार जब जिक्र आएगा लॉर्ड राम का, आप देखिए कि वो हिंदू टेक्स्ट के बजाय बुद्धिस्ट टेक्स्ट में आएगा, बुद्धिस्ट जटाका नंबर 461 में। ये दशरथ जटाका इसका नाम है। दशरथ राम के फादर हैं और राम और सीता आपस में भाई बहन हैं। ये जहां पहला जिक्र आ रहा है उसमें आप देखिए कि कहानी कुछ और बताई जा रही है और दशरथ उनको वनवास नहीं देते बल्कि उनको भेजते हैं जेलस स्टेप मदर केकई से बचाने के लिए, और उनका वनवास हिमालयाज में होता है। अब इसमें कोई रेफरेंस लंका का नहीं है, कोई रेफरेंस रावण का नहीं है, और राम और सीता जो लौटते हैं बनारस आते हैं, अयोध्या नहीं आते अपने वनवास के बाद। तो देखिए जो पहला रेफरेंस आ रहा है वो हिंदू टेक्स्ट में नहीं आ रहा, बुद्धिस्ट टेक्स्ट में आ रहा है, बुद्धिस्ट जटाका में आ रहा है, और उसमें कई डिफरेंसेस हैं जो आज हम स्टोरी को समझते हैं उससे डिफरेंट। ये अर्लीस्ट वर्जन मैंने आपको बताया। उसके बाद आप देखेंगे कि हमारे पास सिक्स सेंचुरी की मैन्युस्क्रिप्ट रामायण की अवेलेबल है जो कि एशियाटिक सोसाइटी की लाइब्रेरी कोलकाता में है। फिर कंबन की रामायण बारहवीं सदी की है, इसमें तमिल्स ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है। और फिर कई ट्रेडिशंस आके मिल जाएंगे। थाईलैंड में भी रामायण है और वो इंडोनेशियन रामायण से अलग है और वाल्मीकि की रामायण से अलग है। एक वर्जन में रावण हीरो हैं, एक वर्जन में सीता राम की बहन है, वाइफ नहीं है। मलेशिया की जो रामायण है हिकायात श्री राम, उसमें कहा जा रहा है फरालक फरालम, यानी लक्ष्मण हीरो हैं और राम उनके बहुत क्लोज एसोसिएट और हेल्पर हैं। वाल्मीकि की रामायण का पीरियड वाइज विचार एक्सपर्ट्स का यह है कि ये कोई फिफ्थ सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट से एक सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट से पहले और उस पीरियड का मामला है। चौबीस हजार इसमें वर्सेस हैं और ये पहली टेक्स्ट नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया बुद्धिस्ट टेक्स्ट पहली है जो राम को इंट्रोड्यूस करती है।
फिर महाभारत आपको मालूम है कि बहुत हमारा ग्रेट इपिक है और जीवन के बहुत अमूल्य लेसन्स आप आ, सीखते हैं। तो ये जो रामायण है इसे लोकेट किया जा रहा है तीर्थ युग में। ये एक मामला फेथ का है। बाद में हमने इतिहास और फेथ को आपस में मिला दिया और इस मिलाने में सबसे बड़ा काम जो किया वो तुलसीदास ने किया। और तुलसीदास ने रामचरितमानस संस्कृत में नहीं लिखी, अवधी में लिख दी, जो लोगों की जबान थी। शेक्सपियर भी इसी पीरियड के थे। शेक्सपियर के जमाने में जो इलीट की लैंग्वेज थी वो लैटिन थी। उन्होंने लैटिन का इस्तेमाल नहीं किया, अंग्रेजी का इस्तेमाल किया जो आम लोग बोलते थे। और तुलसीदास की रामचरितमानस ने लॉर्ड राम को हाउस होल्ड नेम बना दिया। और तुलसीदास सोलहवीं सदी में हैं और ये जो लिखी जा रही है इसके लिए वो अयोध्या भी गए और बनारस भी गए। और तुलसीदास की जो रामचरितमानस है वो एक डिवोशनल, एक भक्त है जो अपने राम भगवान के बारे में लिख रहा है। और उसके बाद जो रामलीला हुई और राम कथा हुई उससे जनमानस में बहुत घर कर लिया। और फिर वो बात जो अल्लामा इकबाल ने कही कि लॉर्ड राम इमाम हिंद एक तरीके से बन गए। अब जो रामायण में डिस्क्रिप्शन रावण का है वो भी डिवोटी ऑफ शिवा है, बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल है, स्कॉलर है, बहुत बड़ा रूलर है, वीणा बहुत अच्छी बजाता है और उसकी ये ख्वाहिश है कि वो जितने भी देवता हैं उन सबको हरा दे। और दस सर हैं रावण के। वाल्मीकि कहते हैं कि ये चार सर तो चार वेदास की नॉलेज शो करते हैं और छह जो सर हैं वो शास्त्रास की नॉलेज शो करते हैं। तो ये मेन जो अब आजकल नवरात्रि मनाई जा रही है, नौ रातें, और फिर दसवें दिन जो है वो दशहरा होगा, जो दसवां सर है उसका। बेसिकली किस चीज पे फतह पाने की बात हो रही है? नफरत पर, लालच पर, एरोगेंस पर, जेलेसी पर, लस्ट पर।
हम जो राजनीति कर रहे हैं वो नफरत की है और आस्था हमें भगवान राम में है। इसका मतलब हम ट्रू बिलीवर नहीं हैं, हम असली भक्त नहीं हैं। जो असली राम भक्त होंगे उनमें नफरत नहीं हो सकती, वो तो प्यार ही प्यार होगा, मर्यादा ही मर्यादा होगी, राइटियसनेस ही उनके अंदर होगी। वाल्मीकि की रामायण के हिसाब से भी भगवान राम ने दुर्गा की पूजा की थी, जो रावण से उनकी लड़ाई हुई उससे पहले। तो मैं ये समझता हूं कि ये पूरा जो हिस्ट्री मैंने आपको प्रेजेंट की, उस हिस्ट्री से ये अंदाजा लगता है कि जन मानस में भगवान राम किस तरीके से प्रवेश किए हुए हैं। समाज भारत का राम के बिना इमेजिन करना नामुमकिन है, लेकिन संविधान में उसको मेंशन करें और लॉ में रिकॉग्नाइज करें, ये मैं समझता हूं उनके स्टेटस को कम करने जैसा होगा कि हम कहें कि लॉर्ड राम को भारत रत्न दिया जाए। क्या भारत रत्न उनके लिए बड़ी चीज है? उनके लिए छोटी चीज है। अगर हम उनको मानते हैं एज डिवाइन, तो कोई भी ह्यूमन किसी डिवाइन को कुछ नहीं दे सकता। हमेशा डिवाइन से इंसान लेते हैं। मैं ये समझता हूं कि ये कहना कि भारत की संस्कृति राम के बिना अधूरी है, बिल्कुल सही है, लेकिन ये कह देना कि एक ही वर्जन है रामायण का सही नहीं है। 300 रामायण तो उर्दू में है, कितनी पोएम्स लिखी गई हैं मजमुआए रामायण, उनमें से कुछ का जिक्र किया है जज साहब ने। कल्चर जो है वो पूरे समाज को मिला के बनती है, उसमें वेरिएशंस होते हैं, डाइवर्सिटी होती है। एक कोई नॉर्थ इंडियन व्यू ही हर चीज पर सही नहीं हो सकता। Legal Awareness Web Series अगर आपको पसंद आती है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे इस वीडियो को वाइडली शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन और लाइक ज़रूर क्लिक करें और मर्यादाओं का पालन करें। असली भक्ति भगवान राम की होगी, प्यार बांटें, नफरतों को खत्म करें। धन्यवाद।